whatsapp पर फोटो वीडियो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो जाता है, कैसे बंद करते हैं? हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। एंड इस वीडियो के अंदर मैं आपको batane wala hu, अगर आपके whatsapp पर कोई भी फोटो या फिर वीडियो भेजता है ना, तो वो ऑटोमेटिकली आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाता है, जिससे आपका जो गैलरी है, स्टोरेज है, वो फुल हो जाता है। तो आप इस सेटिंग को कैसे बंद कर सकते हैं ताकि आप जब भी यहाँ पर जो है whatsapp को ओपन करें और कोई भी फोटो वीडियो भेजो, तो जब तक आप यहाँ पर जो है उस पर क्लिक करके उसको डाउनलोड नहीं कीजिएगा तब तक वो डाउनलोड नहीं होगा। इस सेटिंग को आप कैसे चालू कर सकते हैं और उस सेटिंग को कैसे बंद कर सकते हैं जो ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पर कोई भी फोटो वीडियो डाउनलोड हो जाता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो whatsapp पर ऑटोमेटिकली फोटो वीडियो डाउनलोड हो जाता है, कैसे इसको बंद किया जाता है चलिए मैं आपको बताता हूं। इसको बंद करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको यहां पर अपने whatsapp को खोल लेना है, यानी दोस्तों आपको whatsapp ओपन कर लेना है। एंड ओपन करने के बाद आपके सामने जो है कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। एंड इसके बाद अब यहाँ पे आपको क्या करना है, ऊपर में थ्री लाइन का बटन मिलता है, आपको इस थ्री लाइन के बटन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में आपको एक सेटिंग वाला बटन मिलेगा, आपको इस सेटिंग वाले बटन पे क्लिक करना है। एंड सेटिंग वाले बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्टोरेज एंड डाटा का, जैसे कि आप देख सकते हैं। आपको इस स्टोरेज एंड डाटा वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का सेटिंग देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे नीचे स्क्रॉल करना है। एंड नीचे में जो है आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वेल यूजिंग मोबाइल डाटा, आप जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं। आपको क्या करना है, इस पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे आपको ये जो है यहाँ पे पूरा टिक दिखेगा इस तरीके से, तो आपको सबको अनटिक कर देना है यहाँ पर इस तरीके से। एंड आपको ओके वाले बटन पे क्लिक कर देना है। इसी प्रकार से यहाँ पे व्हेन कनेक्टेड ऑन वाईफाई आपको इस पे क्लिक करना है और इसको भी सब अनटिक कर देना है, ताकि अगर जो भी आपका वाईफाई कनेक्ट रहे तो कोई भी फोटो भेजता है वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड होता है। इसको यहाँ पे बंद करने से डाउनलोड नहीं होगा, तो इसको भी अनटिक कीजिए, ओके कर दीजिए। फिर आपको नीचे वाले ऑप्शन को भी सिलेक्ट करना है, इसको भी अनटिक करके ओके कर देना है। अब दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। आप कोई भी whatsapp पर फोटो या फिर वीडियो को सेंड करता है ना, तो वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड नहीं होगा। एंड इस प्रकार से आप इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।